मुझ खोला तो तुम्हें भी इसी तरह कर देंगे, मुझ खोला तो तुम्हारे भाई को मार देंगे, क्योंकि भाई को तो उठा ही ले गए थे, तो ब्लैक मेल करके चाहा जितने वीडियो बनाते, उनकी चितनी इच्चा होती उतने, उसको तो इच्चा है, यहीं मार के कह द अगर ऐसा कोई कहा हो तो मुझे बता दीजिए मैं इस एंकाउंटर कहना शुरू कर दूँगा ती जहां डखैती हुई थी वहाँ से फोटो जारी करती है पुलिस कि उसमें पांच लोगों का नाम आता जिसे मंगेस यादो भी बताया जा रहा है बुलू कलर का सड पहन रखा और हाथ में पिश्टल है उसको मंगेस यादो बताया जा रहा है हलाकि सर पर हेलमेट लगा हुआ है लेकिन पहचान उसकी कर ले गई है कि वो मंगेस यादो है इस तरह कि किसी की पहचान कर पाना क्या मुनासिब है कताई नहीं है यह केवल केवल अपने को बचाने के लिए अब लगे हुए क्योंकि आप जैसे मेडिया के लोग लगे हुए हैं लगातार खुलासा करने के लिए मैं चाहूंगा कि आप लोग भी अब इसे एंकाउंटर नाम ना देखिए क्योंकि आप लोग जब से यहां वीडियो बना रहे हैं निउस बना रहे हैं लगातार आपको क्वाव का कोई भी एक बेक्ति ऐसा ना मिला होगा जिसने कहा होगा कि वो आप सच में अपरादी था अगर ऐसा कोई कहा हो तो मुझे बता दीजिए मैं इस को एंकाउंटर कहना शुरू कर दोंगा देखो जो चीज योजना बनाई गई होती है उसके लिए कोई तैयारी अलग से नहीं होती है उन्हें सब कुछ प्रिप्लांड था वहाँ उसकी बॉड़ी रखी गई थी है न और वहाँ पर सीधे पहुचना था और फोटो खिचा के पोश्ट करना था कि हमने काम कर दिया उपर मैसेज भेज दिया जाता है तो वहाँ वह चपल पहन के हो सकता है निकर में भी आ गए होते हैं तो यह सब प्रिप्लांड था क्योंकि कोई भी एस्टिएप का है और एंक देड़ लेंगे तो इसे भागेंगे चपल पहन के वह भाग लेंगे नहीं भाग पाएंगे तो जो अपराधी मानसिक्ता के लोग होते हैं वो कहीं न कहीं चूक कर जाते हैं और वो यहां पर चूक कर गए हैं और चूक ही नहीं कर गए हैं पूरा का पूरा केस एक दम साफ क्योंकि किसी अपराधी को जब पुलिस उठाती है यह सब को पता है पूरा देश जानता है कि किसी को उठाने के बाद तलासी लेती है सबसे पहले उसे कर देती है निहत्था उसके हाथ में कुछ निजाचा इवन बेल्ट तक भी निकलवा लेती है अपने पुलिस कबजे में ही लेती है तो इसलिए कि कहीं कि उस भी हथियार के रूप में उसे काम ना आ जाए तो जिसको खुद बotं के ले के गए हैं जिसको निहत्था कर दिया है उसको क्या एंडिकाउंटर में मारा जा सकता है यह यह कहा जाएगा कि हमारे बगलन वैठा गुली मार दी ऑसकी बहन और वो मंगेज की बहन कहते हैं के दो-तीन महीने से मारा भाई घर पर ही नहीं है सवाल तो फिर से इसलिए खड़ा होगा कि आप अगर कमजूर हैं तो आप से कुछ भी बुलवाया जा सकता है जब जिसका एंकाउंटर किया गया है ना उसको उसके घर वालों को क्या बोलने लाइक छोड़ा होगा उसे तो लगातार धंकिया मिल रही होगी मूँ खोला तो तुम्हें भी इसी तरह कर देंगे मूँ खोला तो तुम्हारे भाई को मार देंगे क्योंकि भाई को तो उठा ही ले गए थे तो ब्लैक मेल करके चाहा जितने वीडियो बनाते हैं उनकी जितनी इच्चा होती उतने ही उसको तो इच्चा है ये भी बुलवाते यहीं मार के कह देते कि परिवार वाले कहो कि यह तो यह तो यहां भी करवा सकते थे लेकिन बाद में वही बच्ची क्या बोली है ये भी आपके सामने है वो कह रही है कि हमारे उठा के ले गए है तो पहले पुलिस का बीडियो पहले का बीडियो है और जो अब बीडियो आ रहे हैं उसमें सच्चा ही निकल रही है पुलिस को इतना समय क्यों लगा बीडियो जारी करने में क्या इसके पीछे भी कुछ साजिस पक रही थी क्या कि बीडियो उस समय जारी किया जाएगा जब कुछ चीजे हो जाएंगी देखिए युकि बीडियो जारी की ऐसे नहीं है वो वहां पढ़े लिखे लोग हैं और पढ़े लिखे जब वाइट क्राइम कहते हैं इसको स्वेत वसान अपराद कहते हैं हिंदी में वाइट क्राइम जो करते हैं न वो योजनाबद तरीकिस करते हैं और यह योजनाबद करके वाइट क्राइम करके बचने का प्रियास कर रहे हैं लेकिन बचेंगे नहीं है अपराधियों के मारने के बाद तो वहाँ वाही खूब मिली और साही साहब के पत्नी को महिला आयोक का सदस भी बना दिया गया यानि प्रदेश सरकार की नजर में तो डेसमी साहब ने बढ़िया काम किया अपराधि का इंकाउ बहीं करा लएगा कि अपर बढ़िया गया प्रदेश सरकार में मुख्यमंत्री योगी याद तिनाथी मैं सबसे ज़ादा इंकाउंटर हुआ हैं तो बहुत का हुआ उकलन इसक्राश अश्मानों का हुआ उसकी यादोनby और अन्यजा cuál गना जो तरीके से हुआ ऐसे मों प्रकाश राजबर कह रहे थे कि जब मुसल्मानों का एंकाउंटर होता तब तो अखलेश नहीं बोलते या फिर इतना हो हला तो नहीं होता है यादो के होने के नाते आज अखलेश को बड़ा दुख हो रहा है और फिर भीड जुटवा रहे हैं मंगे कहीं से जो दहशत फैला रखी है है ना कि तुम्हारा भी अतीक एहमत जैसा हाल कर दिया जाएगा तो उसकी कौम कहां खड़ी होगी लड़ाई के लिए कड़ी होगी क्या पुलिस कस्टडी में जिन लोगों को मार दिया जा रहा है वो कहां आवाज उठा सकते हैं कोई एसी करता तो क्या आवाज उठती इसकी इसी तरह लोगों को डरा धमका के पूरे समाज को चलाया जा रहा है मुसलिम समाज तो बहुत डरा दपका है इतना डरा हुआ है कि वो अपना कारकरम करने से पहले ही अपने लोगों को तैनात कर लेता है कि कोई सड़क से इस तरह बाहर निकले कि वह इसलिए में अब आना निशायते उनको पता है की हमारा मुकतार अंसारी जैसा हाल हो जाएगा हमारा कौन चाहेगा तो चाहेगा नहीं जाएगा यह तो जानते ही होंगे कि दिवरिया कांड में हम लोग शक्रिये हुए थे और वहाँ पर न्याय दिलाकर ही थमे थे है ना लखनव में महाँ पंचायद भी करवा दी थी है ना तो आपको क्या लगता है पहले मैं शक्रिये नहीं था मैं पारिवारी के दायतों से बंदा हुआ था अब मैं पारिवारी के दायतों से मुक्त हूँ मेरे को केवल समाज के लिए काम करना है तो जब तक मंगेश को न्याय नहीं मिलेगा हम रुकने वाले नहीं है मैं अकेला नहीं हूँ हमारे साथ बहुत बड़ा पूरा का पूरा संगठन है। उस संगठन के जरीए मंगेस को यादो के निया दिलाएंगे। क्योंकि उसको बचाने की पूरी यजना चल रही थी जब उनको पता लग arrow कर डिया की इसा पूरे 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 प्लान किया है अपने जनू डूबती हुई राजनेतिक नईया को बचाने के लिए यादूओं को गुंडा और डकैद बना दिया आपको हम इसी मामले से जुड़ा एक मामला बता दे रहे हैं कि इसी मामले में सुल्तानपुर लूटकांड मामले में आजम गड़के चमराडी गाउं के रहने वाले अर्विंद यादो हैं जब हम उनके परिवार से बातचीत करते हैं तो उनका परिवार कहता है कि एक तारीक को पुलिस ले गई और 11 तारीक को गिरफतारी दिखा रही है वो भी बता रही कि उनके पास से जेवरात बरामद हुए है तो क्या ये लोग वहाँ भी जाएंगे कि कुछ परिवार को भी डर है कि अर्विंद यादो कभी अनकाउंटर न हो जाएंगे उकात नहीं है कि एरबिंद यादों के चूलें ये पांच की घटना करने के बाद से हत्या ये करने के बाद से उनको पता लग गया है कि अब अगर हम इससे एक इंच भी आगे बढ़े और एंकाउंटर किया तो हमारी ऐसी की तैसी हो जाएगी अब उनके बस की बात नहीं है अब उनके सारे कुकर्म जनता की निगाहों में आ चुके हैं जनता इनको बखसने वाली नहीं है